हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं Bsc 2nd year वालों के लिए Botany का सेकंड पेपर है। 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात करेंगे जो मोस्ट इंपोर्टेंट होंगे बेटा, मोस्ट इंपोर्टेंट याद रखो, मोस्ट इंपोर्टेंट जो क्वेश्चन है आपके एग्जाम में 2022 के लिए, उसकी बात करने वाले हैं। इस वीडियो पे लगभग में 18 से 22 क्वेश्चन होंगे जो आपके एग्जाम में 2022 में आने वाले हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट है। मतलब इसके अलावा कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको, यही रट लेना। आप किसी अपने नोट से तैयारी कर रहे हैं, गेस पेपर से तैयारी कर रहे हैं, क्वेश्चन बैंक से तैयारी कर रहे हैं, सीरीज से तैयारी कर रहे हैं, आप उस पर टिक लगा लो, जो क्वेश्चन बता रहा हूँ उस पर टिक लगा लो, वही आपको पढ़ना है, बाकी और कुछ नहीं देखना। और उनको मैं शॉर्ट में करा दूंगा वीडियो के द्वारा, ठीक है बेटा, चिंता करने की जरूरत नहीं है। मतलब आपको फेल करने वाला कोई पैदा नहीं है जब तक हम आपके साथ हैं। और एग्जाम से 2 दिन पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा, वो रट के चले जाना, वही एग्जाम में आते होंगे। समझ रहे हैं मेरी बात को? तो हाँ, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। दिस-, एक मेरा दूसरा चैनल है जिसका लिंक, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जिसका नाम है bsc बाई Paperhacker. उस पर आपको केवल bsc की ही वीडियो प्रोवाइड कराई जाती है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना बेटा, ठीक है। अब देखो, और BA बाई Paperhacker है तो BA की video, bcom by Paperhacker bcom की वीडियो, ठीक है, high school by Paperhacker high school की वीडियो प्रोवाइड कराई जाती है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप सभी लोग रखेंगे और दोस्तों को शेयर करेंगे। कोई दिक्कत आती है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। यहाँ आपको मैं बता दूं सिंपल तरीके से देखिए बेटा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो यहाँ कह रहा है Bsc 3rd year Botany second paper, ठीक है, Botany सेकंड पेपर। अब यहाँ देखो मैं आपको दिखा दूं, ध्यान से देखेंगे। पहला क्वेश्चन है मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखो यहाँ कह रहा है पादप कोशिका का अल्ट्रा स्ट्रक्चर के बारे में, पादप कोशिका की अल्ट्रा स्ट्रक्चर के बारे में अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे। पादप कोशिका का अल्ट्रा स्ट्रक्चर मोस्ट इंपोर्टेंट है। गल्जी कॉम्प्लेक्स और उनके कार्य के बारे में याद कर लेंगे। गल्जी कॉम्प्लेक्स और उनके कार्य क्या है, तो गल्जी कॉम्प्लेक्स ऑफ वर्क, उसके वर्क देख लेंगे। Ultra structure of plant cell, मतलब अल-, पादप कोशिका की अल्ट्रा स्ट्रक्चर के बारे में याद कर लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे, केंद्रक की संरचना, न्यूक्लियस स्ट्रक्चर देख लेंगे। क्रोमोसोम मतलब कि गुणसूत्र के बारे में देख लेंगे। राइबोसोम और उनके जीन की अन्योन्य क्रियाएं, जीन की अन्योन्य क्रियाएं मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा। Ribosome sorry chromosome most important है। केंद्रक के बारे में पढ़ लेंगे, जैसे न्यूक्लियस बोला था उसको देख लेंगे। प्रेरित जीन उत्परिवर्तन किसे कहते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट, पढ़ लेना बेटा। पौधों का लिंग निर्धारण किस प्रकार, सेल डेवलपमेंट इन प्लांट, पौधों में लिंग निर्धारण किस प्रकार से होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, टिक लगा लेना बेटा, इससे बाहर कुछ नहीं जाने वाला। मैं आपसे वादा करता हूँ फेल नहीं होने दूंगा, कुछ भी हो जाए, जो बता रहा हूँ वही क्वेश्चन पढ़ लो, एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं है, एक क्वेश्चन और भी देखने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यूकैरियोटिक। देखो यहाँ देखो प्रोकैरियोटिक कोशिका और यूकैरियोटिक कोशिका, इन दोनों में आपसे अंतर पूछ लेता है, पढ़ लेना। जीन देखो जैव विकास के बारे में देख लेना, जी जैव विकास किस प्रकार से आपको देख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है अर्धसूत्री विभाजन, समसूत्री विभाजन, मतलब कोशिका के जब विभाजन को पढ़ेंगे हम तो उसमें दो प्रकार का विभाजन होता है, एक होता है अर्धसूत्री, एक होता है सूत्री विभाजन, जिसे हम सम-, समसूत्री भी कहते हैं, जिसे माइटोसिस और मायोसिस बोला जाता है। इन दोनों में आपसे अंतर पूछ लेता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, अच्छे तरीके से पढ़ लेना। मेंडल के तीनों नियम को पढ़ लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। अनुकूलता किसे कहते हैं ये देख लेंगे। और एक सबसे ज्यादा पूछा जाता है, इन दो क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन बनता है, जैसे जलोदद्व या फिर मरुद्वीप भी बोलते हैं, इनको अच्छी तरीके से याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक कर लेते हैं बेटा, म्यूटेशन क्या होता है, म्यूटेशन के टाइप कितने होते हैं वो पढ़ लेंगे। गुणसूत्र में होने वाले परिवर्तन के बारे में आपको देख लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट, इतना आप पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है परिस्थितिकी तंत्र क्या होता है, इकोसिस्टम किसे कहते हैं, इकोसिस्टम के बारे में पढ़ लेना। पादप अनुक्रमण क्या होता है इसको देख लेंगे, ठीक है। और उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे सभी लोग। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है हार्डी जो विनबर्ग था उनके सिद्धांत के बारे में, मोस्ट इंपोर्टेंट है हार्डी विनबर्ग का सिद्धांत, प्रिंसिपल्स को देख लेना, ठीक है। प्राथमिक उत्पादन क्या होता है, प्राइमरी प्रोडक्शन जिसे बोलते हैं, अच्छे तरीके से देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपसे, देखो मरुद्वीप में परिस्थितिकी जो होता है, इकोसिस्टम होता है, उसके अनुकूलन के बारे में पूछता है। हो आपके बुक में तो टिक लगा लेना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट होगा, पूछा जा चुका है, ठीक है। जीन इकोलॉजी क्या होता है इसको टिक लगाएंगे। माइटोकॉन्ड्रिया मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है, कह सकते हैं। लिम्ब्रस क्रोमोसोम्स क्या होते हैं इसको देख लेना, chromosomes, B chromosome most important है, ये क्रोमोसोम्स, ये क्रोमोसोम बहुत ज्यादा। गुणसूत्र का व्युत्पन्न किस प्रकार से होता है ये आप देख लेना है। सह प्रभावता किसे कहते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट है सह प्रभावता के बारे में, और गुणसूत्र का व्युत्पन्न के बारे में। क्रॉसिंग ओवर के बारे में देख लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। नाइट्रोजन चक्र मोस्ट इंपोर्टेंट है। हरित लवक क्रोमो जिसे क्लोरोप्लास्ट कहते हैं, अच्छे तरीके से देख लेना, ठीक है। और सेलिब्री जो ग्लैंड क्रोमोसोम होता है, salivary gland chromosome most important है, आप इसको भी टिक लगाएंगे। देखो बैंक क्रॉस और टैक्स क्रॉस मोस्ट इंपोर्टेंट है। एग्जाम से पहले मैं केवल 10 क्वेश्चन दूंगा जो आपके एग्जाम में टोटल फंसते होंगे, मतलब कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल करने वाला कोई फायदा नहीं है। इन क्वेश्चनों को पढ़ लेते हैं, 90% प्लस, मतलब कि टॉपर करना है ना तो संघर्ष तो करना पड़ेगा, मेहनत तो करनी पड़ेगी यार, ठीक है। और देखो जीनोटाइप्स क्या होते हैं इसको पढ़ लेना, जीनोटाइप के बारे में, बहुवर्णता के बारे में मैं बता चुका हूं ऊपर। देखो डार्विनवाद, लेमार्कवाद की आलोचना, नव डार्विन, इनमें से एक क्वेश्चन बगेगा 100%, दोनों पढ़ लेना, डार्विन और लेमार्कवाद के बारे में, ठीक है। कार्बन चक्र पढ़ लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। देखो जैव विकास का महत्व क्या है, ठीक है। देखो बहुवर्णता को ही पॉलीप्लॉइडी कैसे बोला जाता है और इसके जैव विकास के महत्व के बारे में देख लेना है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है प्राइड्स कहते हैं, इसको देख लेना। खाद्य श्रृंखला के बाद खाद्य चाल, खाद्य वेब, ये खाद्य जाल, खाद्य श्रृंखला मोस्ट इंपोर्टेंट है, इन दोनों में से एक पूछेगा, ठीक है। ऑटोक्लॉजी के बारे में देख लेना, इंपोर्टेंट है। उसके बाद में लास्ट में हम बस यही कहेंगे कि, हम्म, जो ऊर्जा पैरामिंट्स होते हैं उसको देख लेना। पैरामिंट यहाँ देखेंगे तो ऊर्जा पैरामिंट नीचे देखने को मिलेगा, बाकी यहाँ पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये मैंने ऊपर देख रखा है। देखो बहुवर्णता के बारे, विकास के बारे में, ठीक है, पॉलीप्लॉइडी से बोलते हैं, उसका महत्व के बारे में ऊपर दे रखा है। और उसके बाद में देखो यहाँ बोला गया है जैव भार पैरामिंट क्या होते हैं, इसको पढ़ लेना। बस इतना पढ़ने के लिए बोलूंगा, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। और यही सब मोस्ट इंपोर्टेंट है, जो जो आपके गेस पेपर क्वेश्चन बैंक में मिल रहा है उस पर टिक लगा लेना। बाकी एग्जाम से पहले 2 दिन पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा जो आपके एग्जाम में आते होंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे, दोस्तों को शेयर करेंगे, कोई इशू आ रहा है कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। और नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्दी इसके थर्ड पेपर को लेके आ रहे हैं, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।